Hello everyone, welcome back my YouTube channel kajal gk tricks में। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास में मैंने परमाणु की संरचना से मोस्ट 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं। आप लोग शुरू से अंत तक बने रहिएगा। अगर क्लास अच्छा लगे तो चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 1, पदार्थ का परमाणविक सिद्धांत सर्वप्रथम किसने प्रस्तावित किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। अगर किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको पहले से पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा जॉन डाल्टन ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2, परमाणु संरचना का मॉडल किसने विकसित किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। परमाणु संरचना का मॉडल किसने विकसित किया था? तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा दोहर तथा रदरफोर्ड ने। चलिए next question, question number 3, very very important है मेरे प्यारे साथियों। मेसॉन के खोजकर्ता कौन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, मेसॉन के खोजकर्ता युकावा है। चलिए next question, question number 4, आणविक कक्षा का अभिन्यास किसने नियंत्रित होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। आणविक कक्षा का अभिन्यास किससे नियंत्रित होता है? तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा चुंबकीय क्वांटम संख्या से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, निम्नलिखित में से कौन सा एक परमाणु का भाग नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। निम्नलिखित में से कौन सा एक परमाणु का भाग नहीं है? तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा फोटोन। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ये तीनों परमाणु के भाग हैं, पर फोटोन परमाणु का भाग नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, परमाणु आभार जय यह निम्नलिखित में से किसने प्रस्तावित किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा डाल्टन ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7, परमाणु की प्रभावी त्रिज्या होती है। क्वेश्चन नंबर 7, परमाणु की प्रभावी त्रिज्या होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा 10 से 10 एम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8, ऋणावेशित परमाणु में प्रोटॉनों की संख्या क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। ऋणावेशित में प्रोटॉनों की संख्या क्या है? ऋणावेशित परमाणु में प्रोटॉनों की संख्या परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या से कम होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9, तथ्यों की प्रकृति को ज्ञात किया जा सकता है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा ए, इलेक्ट्रॉनिक विन्यासीकरण द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, परमाणु के नाभिक का आकार होता है, परमाणु के नाभिक का आकार होता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क करके रखना। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा डी, दस से पंद्रह एम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, निम्नलिखित में से कौन एक अस्थायी कण है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा न्यूट्रॉन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी तत्व के परमाणु क्रमांक को सबसे सही निर्धारित करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा। तो बिल्कुल राइट, इसकी आंसर होगा प्रोटॉनों की संख्या। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, परमाणु के नाभिक में निम्न कण होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स, बताइए मेरे प्यारे साथियों। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन, इसका आंसर होगा ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में से कौन एक आवेश रहित कण है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा न्यूट्रॉन, सॉरी इसका आंसर होगा न्यूट्रॉन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आदेश का सफलतापूर्वक निर्धारण किसने किया था? तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा मिलकन ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, रदरफोर्ड के प्रकीर्णन परीक्षण ने किसकी मौजूदगी को सिद्ध किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फिर। रदरफोर्ड के प्रकीर्णन परीक्षण ने किसकी मौजूदगी को सिद्ध किया था? तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा परमाणुओं में न्यूक्लियस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह, परमाणु विद्युता होते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा उदासीन रूप में, इसका आंसर होगा उदासीन रूप में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह, इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत पूछते हैं। इलेक्ट्रॉन की खोज थॉमसन, थॉमसन ने की थी, जे जे थॉमसन ने। कभी कभी थॉमसन भी दे देते हैं, कभी कभी जे जे थॉमसन, तो कंफ्यूज मत होइएगा। चलिए ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, एक भारतीय वैज्ञानिक जिसका नाम एक विशिष्ट मूल कण के साथ जुड़ा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा बोस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस, निम्नलिखित में से किस परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। निम्नलिखित में से किस परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता? तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा हाइड्रोजन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जामिनर का फेवरेट।
तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा गोल्डस्टीन ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस, परमाणु में कौन से मूल कण समान संख्या में स्थित होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा इलेक्ट्रॉन तथा प्रोटॉन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस, जेम्स चैडविक ने निम्नलिखित में से किसकी खोज की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जेम्स चैडविक ने निम्नलिखित में से किसकी खोज की थी? तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा न्यूट्रॉन की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्नलिखित किस कणों में कड़ी तरंग की द्विप्रकृति पाई जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा इलेक्ट्रॉन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पॉजिट्रॉन के खोजकर्ता कौन है? फ्रेंड्स पॉजिट्रॉन अलग है और आगे एक क्वेश्चन हम पढ़ा गए वो अलग है, प्रोटॉन अलग है, पॉजिट्रॉन अलग है, ठीक है। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा एंडरसन ने, इसका आंसर होगा सी एंडरसन ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? ये दोबारा से क्वेश्चन आ गया, चलो कोई बात नहीं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा डी ब्रोगली ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, तत्व के सबसे छोटे भाग को क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा परमाणु, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार कौन सा सबसे छोटा कण स्वतंत्र रूप से रह सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार कौन सा सबसे छोटा कण स्वतंत्र रूप से रह सकता है? तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा परिमाण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतीस, किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार किस पर निर्भर करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा सी, न्यूक्लियस के इर्द गिर्द घूम रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस, द्रव्यमान संख्या किसका योग है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा डी, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतीस, किसी परमाणु में परिक्रमण कर रहे किसी इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स।
तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा सी, सदा धनात्मक होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बत्तीस, किन किरणों के प्रकीर्णन से नाभिक के आकार का आकलन किया जा सकता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा अल्फा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैतीस, परमाणु भार भा, परमाणु भार का अंतरराष्ट्रीय मानक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। परमाणु भार का अंतरराष्ट्रीय मानक है। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा इलेक्ट्रॉन का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंतीस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। एक परमाणु में दो इलेक्ट्रॉनों के चारों क्वांटम संख्याएं आपस में समान नहीं हो सकती हैं। यह नियम निम्न में से किस वैज्ञानिक से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा पॉली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्नलिखित में से कौन सा तय करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। किसी तत्व के रासायनिक गुण निम्न में से कौन सा तय कर सकता है? तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा इलेक्ट्रॉन। इसका आंसर होगा बी इलेक्ट्रॉन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, किसी परमाणु की बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा आठ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस, जब कोई इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में जाता है तो क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। जब कोई इलेक्ट्रॉन उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में जाता है तो, तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा ए, ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतालीस, ध्यान से पढ़िएगा। इलेक्ट्रॉन तब एक इलेक्ट्रॉन तब तक युग्मित नहीं होते जब तक कि उनके लिए प्राप्त रिक्त कक्षक समाप्त ना हो जाए, यह सिद्धांत कहलाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा हुंड का नियम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस, अनिश्चितता का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, किसने किया था? तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा हाइजेनबर्ग ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतालीस, वह कण जो न्यूक्लियॉन को बांधे रखने का कार्य करता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा मेसॉन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बयालीस, किसी तत्व के रासायनिक गुण निर्भर करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। किसी तत्व के रासायनिक गुण निर्भर करते हैं। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा परमाणु संख्या पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैतालीस, न्यूट्रॉनों के खोज करता थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइएगा फ्रेंड्स। तो बिल्कुल राइट, इसका आंसर होगा न्यूट्रॉनों के पाउली खोज करता थे। चलिए फ्रेंड्स, हमारे यहीं तक क्वेश्चन थे, हमने 40 प्लस क्वेश्चन लिए थे। अगर क्लास अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, तो और आप लोग हमें मोटिवेट करते रहिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। चलिए फ्रेंड्स, पढ़ते रहिए। ऑल द बेस्ट। जय हिंद, जय भारत।